नमस्कार दोस्तों, एनालिसिस शुरू करने से पहले एक डिस्क्लेमर है। मेरी कोई बाई सेल रिकमेंडेशन नहीं है इस वीडियो में। प्योर ये एनालिसिस है लर्निंग पर्पस के लिए, ताकि हम ये देख सकें कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। वहीं स्क्रीन पे देखिए एक बार, जो आज मैंने मेंबर्स एक्सक्लूसिव चैनल में डाला था, यही व्यू मेरा प्राइवेट चैनल पे भी था और मार्केट विद एसबी में भी था। मैंने लिखा था कि 900 की स्ट्राइक पे स्कैल्पिंग कर सकते हैं, 930 के ऊपर स्टॉप लॉस रखना अगर सस्टेन करे 5 मिनट के लिए। उसके बाद एक व्यू और दिया कि बड़े प्लेयर्स की पोजीशन पॉजिटिव है, इसलिए मार्केट नीचे से ऊपर लाई गई। यही सेम चीज़ मैंने कल के वीडियो में भी डिस्कस करी थी कि गैप डाउन होगी तो हम बाय करेंगे, गैप अप होगी तो सेल करेंगे। तो मेरे वो दोस्त जिन्होंने इस व्यू पे कामकाज किया होगा, आज उनको अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिला होगा, और जिन्होंने नहीं किया होगा वो मेरा कल का वीडियो चेक कर सकते हैं अगर कोई इनमें से नया है तो। वहीं साढ़े ग्यारह बजे लगभग मैंने ये एक सजेशन दिया था buy on dips avoid long no, क्योंकि निफ्टी अपने हाई पे चल रही थी। इसका मतलब ये था कि यहाँ से हम लॉन्ग नहीं करेंगे, क्योंकि कई मेरे दोस्त मुझसे पूछ भी रहे थे, यहाँ से लॉन्ग नहीं करेंगे, डिप आएगा तो बाय करेंगे। डिप आया भी, लेकिन वो आया प्रधानमंत्री जी की न्यूज़ पे कि आज शाम उनका संबोधन है, तो 940 950 के लगभग चल रही थी निफ्टी। आज 12000 भी क्रॉस कर जाती अगर ये न्यूज़ नहीं आती तो। प्रिकॉशन के लिए जो है प्लेयर्स ने अपनी पोजीशन कहीं ना कहीं जो है एडजस्ट करी और कि पता नहीं क्या आ जाए, तो अकॉर्डिंगली जो है निफ्टी वहाँ से 50 60 70 पॉइंट नीचे आई और फिर तकरीबन ग्यारह नौ सौ के लेवल पे ही क्लोज हो गई। उसके बाद और व्यू भी एक दिया था, आप खुद भी स्क्रीन पे देख सकते हैं। चलते हैं दोस्तों डाटा के ऊपर, देखते हैं कि डाटा कैसे फॉर्म हुआ है, आज क्या कामकाज हुआ है। वैसे तो फर्स्ट इंस्टेंस में डाटा कुछ आज खास एक्टिविटी वाला नहीं था, उम्मीद है कि एक्टिविटी कल होगी। क्लाइंट देखिए, आप स्टॉक फ्यूचर इंडेक्स फ्यूचर खरीदे हैं, इंडेक्स कॉल बेची है और पुट्स भी बेची हैं, कहीं ना कहीं इनका बुलिश व्यू है। F I I bearish view है क्योंकि इन्होंने स्टॉक फ्यूचर भी बेची है, इंडेक्स फ्यूचर भी बेची है, कॉल भी बेची है और पुट्स भी बेची हैं। संभवतः पुट्स इन्होंने थोड़ी सी बेची होंगी जो शायद इसी एक्सपायरी की हों। और प्रास जो है बुलिश पोजीशन लेके गए हैं और डी I I कोई खास पोजीशन में उनकी चेंज नहीं है। चलते हैं दोस्तों सीधा नेट डाटा के ऊपर, देखते हैं कि आज नेट डाटा कैसे फॉर्म हुआ है। क्लाइंट्स के पास 15,365 कंट्रैक्ट है जो वह राइट करके बैठे हैं, बेच के बैठे हुए हैं, बीरिश व्यू लेके बैठे हैं कि मार्केट यहाँ से गिरेगी तभी उन्होंने बेचे हुए हैं। D I I thirty eight thousand one eighty one contract हैं जो इन्होंने सेल किए हैं। एफ I I number में कोई खास चेंज नहीं है, अभी भी चालीस हज़ार से ऊपर का नंबर मेंटेन है। Forty three thousand four hundred thirty three contract है अब इनके पास, और प्रास ने अपना नंबर बढ़ाया, अब इनके पास ten thousand one hundred thirteen contract हैं।
कॉल साइड में देखिए आज कोई मेजर एक्टिविटी नहीं थी। क्लाइंट्स के पास 20,347 कंट्रैक्ट हैं, डी आई आई नंबर में चेंज नहीं है, एफ आई आई ने नंबर कम किया है, अब इनके पास 70,623 कंट्रैक्ट हैं और प्रॉस के पास 91,237 कंट्रैक्ट हैं जो इन्होंने राइट किए हुए हैं। अगर आप पुट साइड में देखेंगे, पुट साइड में क्या एक्टिविटी है, क्लाइंट अभी भी 1,12,304 पुट्स जो है वो बेच के बैठे हैं, इतने कंट्रैक्ट हैं उनके पास। डी आई आई नंबर में कोई खास चेंज नहीं है, F I I one lakh thirty six thousand one eighty five contract हैं और प्रॉस के पास अब 63,872 कंट्रैक्ट हैं। और स्टॉक फ्यूचर में कोई खास मेजर चेंज नहीं है, सिर्फ सिवाय इसके कि क्लाइंट्स ने अपना नंबर बढ़ाया है और एफ आई आई ने फर्दर नंबर कम किया है। अब उनके पास 1,37,000 कंट्रैक्ट हैं और प्रॉस ने भी हल्का सा अपना नंबर बढ़ाया है। Friends, I would like to discuss here that, uh, clients, uh, have now 15,365 contracts in index future. They are in short. DIIs, they are, uh, having 38,181 contract on short side. FIIs, they are holding longs and the long position is 43,433 contract, and, uh, pros are long in, uh, index future today. They have increased their position by few thousand contracts and the total number of contracts are 10,113 as of now. Uh, what has happened on call side? Clients are holding longs in call 20,347 contract. DII is no change. FIIs have reduced their position. Now they are having seventeen thou-, 70,623 contract, and, uh, pros have also reduced their position in, uh, call writing. Now they are having 91,237 contracts on short side. What has happened on put side? No, clients are on shorts, uh, are holding their shorts, and the total number of, uh, contract, uh, contracts are one lakh twelve thousand three hundred four. DII is no change. F I I, FII have reduced their position. Now they are having one lakh thirty thousand, uh, one lakh thirty-six thousand one hundred eighty-five contracts, and, uh, pros, they are also on short side. Now they are having 63,873 contract, 872 contract, and there is no major change in stock future, uh, except cli-, uh, in the position of clients where they have increased their, uh, number, and now they are having four lakh eighty-four thousand seven hundred fifty-eight contracts, while, uh, FII have reduced their position. Now they are having one lakh thirty-seven thousand one twenty-three contracts, and pros are, uh, having 85,726 contract. तो दोस्तों अब चलते हैं सीधा ऑप्शन चेन पे, देखते हैं कि ऑप्शन चेन क्या कहती है। मार्केट जो है वो तकरीबन ग्यारह नौ सौ के लेवल पे क्लोजिंग हुई है। तो ग्यारह नौ सौ की पुट पे देखिए इक्कीस लाख बानवे हज़ार नौ सौ पच्चीस, twenty one lakh ninety two thousand nine hundred twenty five ये ओपन इंटरेस्ट है, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं। इवन ग्यारह आठ सौ पचास, ग्यारह आठ सौ इन लेवल्स पे भी अच्छी खासी राइटिंग है। ग्यारह आठ सौ पे चौबीस लाख इक्कीस हज़ार छः सौ पचहत्तर का ओपन इंटरेस्ट है, वहीं ग्यारह आठ सौ पचास पे दस लाख चौदह हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। इवन आपने, आप खुद देखिएगा कि ग्यारह नौ सौ पे भी अच्छी खासी राइटिंग हुई है आज। तो ग्यारह नौ सौ जो है फिलहाल यही। अभी एक बार चलते हैं सीधा पहले कॉल साइड में देखते हैं कि क्या है। ग्यारह नौ सौ की कॉल में twenty nine lakh seventy six thousand का ओपन इंटरेस्ट है। आ, कोई ख़ास मेजर चेंज नहीं है ग्यारह नौ सौ के लेवल पे। फिलहाल जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है वो ग्यारह नौ सौ के ऊपर ही है और उसके बाद बारह हज़ार है, जहाँ पे बत्तीस लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ शेयर्स हैं टोटल। अब अगर गैप अप होती है 900 के ऊपर, 930-40 के ऊपर सस्टेन करना शुरू करती है तो यह आपको 12000 की तरफ जाते हुए मिल जाएगी। और अगर गैप डाउन होती है अगेन हम वहाँ से बाय करके चलेंगे, इंट्राडे के लिए मुनाफा होगा तो बुक कर लेंगे। सेकंड हाफ में काशन की नज़र रखेंगे क्योंकि कल बुधवार है, कल आपको दोनों तरफ के मूव देखने को मिल सकते हैं। अगर सुबह तेज हुई तो जाते हुए क्या पता कमज़ोर हो, और अगर सुबह कमज़ोर हुई तो जाते हुए तेज भी हो सकती है। इस चीज़ का आप जो है अगर ध्यान रखेंगे तो आपको मुनाफा देखने को मिल सकता है। Friends, let's analyse option chain and try to find out what market can do tomorrow. At 11,900 level, there are having twenty-one lakh ninety-two thousand nine hundred twenty-five shares, while at 11,800 level there are twenty-four thousand twenty-one six, twenty-one thousand six hundred five shares. So 11,800 will act as immediate, uh, support, although 11,900 is also a uh, minor support you can say. While on call side at 11,900 level there are twenty-nine lakh seventy-six thousand seventy-five shares. So 11,900 is resistance in itself as far as option chain is concerned, but at 12,000 level there is a huge resistance, again a Great Wall of China. Uh, yeah.
Because at this level there are thirty two lakh thirty five thousand eight hundred shares. No, eleven eight hundred is uh, support and twelve thousand is resistance. If market will open, uh, open gap up, do one thing, uh, if it will cross eleven nine hundred forty level, it will try to go towards twelve thousand level, and uh, if it will open gap down, then uh, at that time we will try to buy at uh, near about eleven eight hundred, eleven eight twenty level. In that case you will be able to mint some profit. This is what I am trying to find out from this data. twelve thousand is immediate resistance. So keep an eye on levels and data during the day, option chain and the data formation to get the clear picture of the markets at the time of trading hours. अब चलते हैं सीधा दोस्तों बैंक निफ्टी की तरफ, देखते हैं बैंक निफ्टी क्या कामकाज कर सकती है। बैंक निफ्टी रॉकेट हुई पड़ी है। कुछ दिन पहले मैंने ही कहा था जब इक्कीस हज़ार, इक्कीस हज़ार तीन सौ के लेवल पे थी, मैंने कहा था कि पच्चीस हज़ार से लेके छब्बीस हज़ार पाँच सौ मुझे ये मूव जो है वो नज़र आ रहा है। काफ़ी हद तक बैंक निफ्टी ने अपनी वो यात्रा कवर कर ली है, थोड़ी सी रह गई है, उम्मीद है कि वो भी जल्दी कर लेगी। अब देखिए चौबीस हज़ार की पुट पे सात लाख पैंसठ हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। यहाँ पे आज हल्का सा नंबर कम होता हुआ नज़र आया। इवन चौबीस हज़ार दो सौ पे भी राइटिंग हुई है, तीन सौ पे भी राइटिंग हुई है, लेकिन अगर आप चौबीस हज़ार पाँच सौ की कॉल पे देखोगे यहाँ पे अभी भी अच्छा मीनिंगफुल रेजिस्टेंस है नौ लाख चौंतीस हज़ार का। तो रेंज फिर वही रहेगी चौबीस हज़ार से चौबीस हज़ार पचास की। Buy on dips sell on rise, इस स्ट्रेटजी के साथ अभी हम काम करेंगे। जो यही स्ट्रेटजी आप कल भी यूज़ करके अगर चलोगे तो आपको इसमें मुनाफा देखने को मिल सकता है। Friends, what actually will happen in Bank Nifty, 24,000 is immediate support as the number of shares on uh, 24,000 strike is seven lakh sixty-five thousand nine hundred twenty-five shares, while at 24,500 level it's nine lakh thirty-four thousand shares. So the range is 24,000 to 24,500. Buy on dip, sell on rise. Dip toward 24,000, 24,100 level, I will buy that range and will try to sell it, uh, near 24,400, 24,500 level. It, it will open gap up above 24,500. The, then you will see that 24,500 will become immediate support for tomorrow. So keep an eye on data formation, open interest and option chain during trading hours tomorrow, and then take your positions accordingly.
इसी के साथ दोस्तों वीडियो मैं यहीं ख़त्म करता हूं। उम्मीद करता हूं कि कल आपको जो है इससे कुछ मुनाफा देखने को मिले। मुझे कुछ स्पेशल हरकत नज़र आई ट्रेडिंग आवर्स के दौरान तो मैं अपने व्हाट्सअप चैनल पे भी अपडेट कर दूंगा, जो कि मार्केट्स विद एसबी है। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी के सोशल मीडिया कंटेक्ट मेरे नीचे हैं, आप किसी भी माध्यम से मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इसी के साथ उम्मीद करता हूं कि कल आपको खूब सारा मुनाफा हो। नमस्कार, जय हिंद।